ये अगर आपको हाफ ticket book करना है वो भी मैंने आपको बताया है। किन किन बातों का हमें ध्यान देना होता है वो सारी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताई है। और ये ट्रेन ticket book करने का दूसरा पार्ट है। इसके पहले वाला पार्ट अगर आपने नहीं देखा है, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप IRCTC का अकाउंट कैसे बना सकते हैं, अगर आपने वो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में या फिर नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करिएगा। IRCTC से ट्रेन ticket book करने के लिए अगर आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल ओपन करना है। अगर आप कंप्यूटर या फिर लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं तो भी आपको उसमें जो है गूगल ही ओपन करना है। और गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है IRCTC। जैसे ही आप लिख करके सर्च करते हो तो सबसे पहली वाली ये जो वेबसाइट आ, आती है W W dot I R C T C dot co dot in, आपको इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है। जब आप इस वेबसाइट पर क्लिक करते हो तो इस वेबसाइट का मेन इंटरफेस जो है कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। यहाँ पर आपको फ्रॉम वाले सेक्शन में आना है। आपको फ्रॉम वाले सेक्शन में उस स्टेशन का नाम डालना है जहाँ से आप जो है ticket book करना चाहते हो, और टू वाले में सेक्शन में आना है और यहाँ पर आपको उस जगह का नाम डालना है जहाँ पर आप जाना चाहते हो। जैसे कि मुझे जो है आजमगढ़ से मुंबई जाना है तो मैं ऊपर वाले बॉक्स में जो है आजमगढ़ स्टेशन डालूँगा और नीचे वाले में जो है मुंबई स्टेशन डालूँगा। मुंबई में कई जगह स्टेशन है तो मैं लोकमान्य तिलक स्टेशन पर जाना चाहता हूँ तो मैं लोकमान्य तिलक वाला स्टेशन नीचे वाले में डालूँगा। तो चलिए सबसे पहले तो हम ऊपर वाले पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर मैंने जो है आजमगढ़ लिखा है और लिखते ही देखिए यहाँ पर जो है आजमगढ़ AMH करके स्टेशन आ गया है। मैं इस पर क्लिक कर लूँगा। इसी तरीके से आप जो भी स्टेशन का नाम टाइप करोगे उसका जो है नीचे स्टेशन का नाम आ जाएगा। आप उस पर क्लिक करके जो है सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक इसी तरीके से मैं जो है यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर आपको स्टेशन के नाम भी मिलेंगे। अगर आप इसमें से ढूंढना चाहो उस स्टेशन का नाम तो ढूंढ सकते हो, वरना आप यहाँ पर सिर्फ टाइप करके भी उसको सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है लोकमान्य तिलक लिख देता हूँ। जैसे ही मैंने LO टाइप किया तो नीचे देखिए आ गया है लोकमान्य तिलक LTT। मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा। अगर आप भी जो है दो अक्षर टाइप करते हो और स्टेशन आपका नहीं आता है तो आप अपने स्टेशन का पूरा नाम यहाँ पर टाइप कर सकते हो। तो मेरे स्टेशन का नाम आ गया है तो मैं यहाँ पर जो है क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर लूँगा। स्टेशन का नाम यहाँ पर भरने के बाद अब जो है आपको काम करना है वो है डेट। किस डेट को आप ये यात्रा करना चाहते हो उस डेट को आपको यहाँ से कैलेंडर में क्लिक करना है और यहाँ से वो डेट सेलेक्ट करनी है।
आप चाहो तो यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर मंथ भी चेंज कर सकते हो। आप इस पर क्लिक करोगे तो अगला महीना आएगा, फिर इस पर क्लिक करोगे तो फिर अगला महीना आएगा। इसी तरीके से आपको जिस भी महीने का बुक करना है बस आप इस पर क्लिक करिए, अगला महीना आ जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो पिछला वाला महीना आएगा। जैसे कि मुझे जो है अप्रैल में जो है ticket book करना है, वो भी मुझे जो है 16 अप्रैल को बुक करना है, तो मैंने जो है अप्रैल 2023 यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद जो है 16 डेट पर मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं 16 डेट पर क्लिक करूंगा आप देखोगे यहाँ पर 16/4/2023 डेट आ चुकी है। इसी तरीके से आपको ये सारा काम यहाँ पर कर देना है। इसके बाद आपको कुछ भी यहाँ छेड़खानी नहीं करनी है। अब आपको क्या करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सर्च का, आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज दिखाई देगा। हमने जो भी स्टेशन का नाम डाला था उस स्टेशन से जितनी गाड़ियां चलती होंगी उसकी लिस्ट यहां पर दिखाई देगी। फिलहाल जो है उस स्टेशन से होकर के सिर्फ एक ही गाड़ी चलती है जो कि गोदान एक्सप्रेस है, इसीलिए जो है सिर्फ एक ही गाड़ी का यहाँ पर नाम दिखा दे रहा है। अगर आपने कोई ऐसा स्टेशन डाला है जहाँ से होकर ढेर सारी गाड़ियाँ जाती है तो वहाँ पर आपको यहाँ पर ढेर सारी गाड़ियों की लिस्ट दिखाई देगी। तो मैं जो है इसी गाड़ी का ticket book करूंगा। अब क्या करना है, आपको यहाँ पर स्लीपर दिखाई दे रहा है और एसी थ्री टायर और एसी टू टायर दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पर नीचे उसी में जो है रिफ्रेश का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है। आपको क्या करना है, इसी रिफ्रेश पे क्लिक करना है। थोड़ा सा रिफ्रेश होने के बाद ये दिखा देगा। अभी आप देखोगे कि 16 तारीख को जो है अवेलेबल है, यानी टिकट आप बुक कर सकते हो। अभी एक सौ बहत्तर सीट यानी एक सौ बहत्तर टिकट अभी बुक हो सकते हैं, यानी सीट कंफर्म आपको मिल जाएगी। इसी तरीके से अगर आप जो है कोई और डेट भी देखना चाहते हो कि उस डेट को अवेलेबल है कि नहीं, तो आप यहाँ पर जो है राइट साइड में देख सकते हो कि 16 के बाद 18 को अवेलेबल है, 19 को भी है, 21 को भी है, 23 को भी है, 25 को भी है। और अगर आप जो है इस, इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आगे की भी डेट आपको दिखाई देगी कि किस तारीख को अवेलेबल है। अगर आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो पीछे भी दिखेगा आपको। फिर से इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए पीछे भी हमको ये रिफ्रेश करके ले जाएगा कि देखिए 5 अप्रैल को भी अवेलेबल है, 7 को भी है, 9 को भी है, 11 को भी है, 12 को भी है और 14 को भी है। इस तरीके से आप जो है बिना यहाँ पर डेट को चेंज किए, आपको यहाँ पर डेट चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ यहीं पर भी इन दो ऑप्शन का इस्तेमाल करके डेट को चेंज करके देख सकते हो कि किस डेट को जो है कितनी सीट अवेलेबल है। जैसे कि मुझे जो है सिर्फ 16 तारीख को ही ये ticket book करना है, इसलिए मैं जो है 16 पे क्लिक करूंगा। आप जिस भी डेट को ticket book करना चाहते हो आपको उस पर इस तरीके से क्लिक करना होगा। जो इस ट्रेन का टिकट है वो छः सौ चालीस रुपये पैसेंजर है, यानी एक व्यक्ति को छः सौ चालीस रुपये देने होंगे रिजर्वेशन के लिए स्लीपर में। इसी तरीके से आप जिस भी गाड़ी का ticket book करोगे यहाँ पर उसका रेट भी दिखाएगा, यानी उस गाड़ी का टिकट का रेट कितना है वो यहाँ पर दिखाता है। इसके बाद आपको जो है ticket book करने के लिए इसको सेलेक्ट करना होता है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है बुक नाउ का, आपको इसी पर क्लिक करना होता है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो इसके बाद आपको जो है इसके अंदर लॉगिन करने के लिए बोलेगा, यानी IRCTC की वेबसाइट पर अब आपको जो है अपना आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन करना होगा। अगर आपके पास IRCTC का आईडी और पासवर्ड है तो आप इसके अंदर अपना आईडी और पासवर्ड डाल करके ये जो कैप्चा दिखा रहा है यहाँ पर नीचे डाल करके आप जो है साइन इन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास जो है IRCTC का लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं है तो इसके लिए आपको जो है IRCTC पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। IRCTC पर रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक मिलेगा, जिसमें मैंने आपको पूरा कंप्लीट बताया है कि आप IRCTC का अकाउंट कैसे बना सकते हैं। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। जब आप अपना IRCTC का अकाउंट बना लेते हो तो आपको आईडी और पासवर्ड मिल जाता है। इसके बाद आपको वो आईडी यहाँ पर डालनी है और पासवर्ड डाल करके ये जो कैप्चा है इसके अंदर डाल करके साइन इन पर क्लिक करना है। तो चलिए हम लोग जो है साइन इन पर क्लिक करते हैं। अगर जो है कैप्चा इनवैलिड हो जाता है तो यहाँ पर इनवैलिड कैप्चा लिखा हुआ आएगा। फिर से जो है एक नया कैप्चा आता है, उस कैप्चे को फिर से जो है आपको इसके अंदर डालना होता है। कैप्चा डालने के बाद फिर से जो है आपको साइन इन पर क्लिक करना है। जब आप अपना आईडी और पासवर्ड डाल करके IRCTC के वेबसाइट पर साइन इन हो जाते हो, इसके बाद जो है आपके सामने फिर से ये पेज आ जाता है। अब आपको जो है फिर से बुक नाउ पर क्लिक करना है। अब जो है आपके सामने इस तरीके का एक पेज दिखाई देगा, जिसमें अब जो है आपको पैसेंजर की डिटेल भरनी होगी, यानी जिसके भी नाम से आप ये ticket book कर रहे हो उसका नाम डालना है, उसकी एज कितनी है ये डालना है, वो जेंडर क्या है, मेल है या फीमेल, आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद जो है यहाँ पर आपको कुछ छेड़खानी नहीं करनी है। और नो रेफरेंस में आपको जो है ध्यान देना है कि अगर आप लोअर सीट चाहते हो, जो नीचे की सीट होती है, तो आप लोअर सेलेक्ट करिए। अगर मिडिल बीच वाली सीट चाहते हो तो मिडिल सेलेक्ट करिए, अपर वाली सीट चाहते हो तो ऊपर वाली। साइड लोअर और साइड अपर का मतलब ये है कि जो ट्रेन में साइड की तरफ एक एक सीट होती है वो वाली सीट है। अगर आप वो सीट चाहते हो तो यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पर जो है लोअर सीट चाहता हूँ तो मैं लोअर पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद जो है मैं यहाँ पर पैसेंजर की डिटेल डाल देता हूँ और उनका एज। तो यहाँ पर मैंने जो है पैसेंजर की डिटेल डाल दी है। आपको भी जो है पैसेंजर की डिटेल डाल लेनी है। अगर आप एक से ज़्यादा लोगों का ticket book कर रहे हो तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐड पैसेंजर का, आप इस पर क्लिक करोगे फिर से ये बॉक्स आ जाएंगे। आप जो है उस पैसेंजर का फिर से डिटेल डाल दीजिए और इसके बाद आप चाहो तो यहाँ पर रेफरेंस भी दे सकते हो। अगर आप इसको हटाना चाहते हो तो यहाँ पर एक कट का बटन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके आप इसको हटा सकते हो। और अगर आपके साथ जो है पाँच साल से छोटे बच्चे जा रहे हैं तो उनका जो है ticket के पैसे नहीं लगते हैं, लेकिन उनको भी जो है आपको यहाँ पर ऐड करना होता है। अगर आपके साथ जो है पाँच साल से छोटे बच्चे जा रहे हैं, उनका अगर नाम यहाँ पर ऐड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर ऐड इन्फेंट विदाउट वर्थ वाला ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद जो है आपको इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा जिसमें आपको उस बच्चे का नाम डाल देना है, उस बच्चे की एज डाल देनी है और जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर देखिए ये मेंशन भी किया गया है, ticket is not be a issue, यानी टिकट जो है इशू नहीं होगा चार साल पाँच साल के छोटे नीचे बच्चों का, ठीक है। और यही बात जो है यहाँ पर भी मेंशन की गई है कि अगर कोई चिल्ड्रन यानी छोटे हैं जो पाँच साल से नीचे की हैं, उनको आप ले जा सकते हो बिल्कुल फ्री में। उसके लिए टिकट खरीदने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर उसको ऐड करना होगा, उसके पैसे नहीं लगते हैं। अगर आप इसको फिर से जो है हटाना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए, ये हट जाता है। और एक कंडीशन और आती है कि कोई बच्चा अगर पाँच साल से ऊपर है, अगर आप उसका ticket book करना चाहते हो तो उसका हाफ टिकट कैसे बुक होता है। मैं आपको बता दूं कि अगर पाँच साल से आपका बच्चा ऊपर है और दस साल से नीचे है तो उसका हाफ टिकट लगता है। उसको हाफ टिकट को बुक करने के लिए आपको आपको जो है सेम जो आपने ऐसे ticket book किया था सेम वैसे ही करना होता है। जब आप यहाँ पर जो है उस बच्चे का ईयर डालोगे तो वो ऑटोमेटिक जो है हाफ टिकट का ऑप्शन आ जाता है। जैसे कि मैं आपको करके दिखाता हूँ तब आपको समझ में आ जाएगा। मैं यहाँ पर जो है ऐड पैसेंजर पर क्लिक करूँगा। जो भी बच्चा पाँच साल से ऊपर का है आपको उसका यहाँ पर नाम डाल देना है, उसकी एज डाल देनी है, जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। ये सब करने के बाद आप चाहो तो यहाँ पर जो है रेफरेंस भी ऐड कर सकते हो, लोअर वाली सीट चाहिए या मिडिल। अगर आप जो है ये सारी डिटेल भर देते हो और इस चेक बॉक्स को ऐसे ही रहने देते हो, आप ये चेक बॉक्स को देख लीजिए, इस पर अगर टिक रहेगा तो इस बच्चे का पूरा पैसा लगेगा, यानी जो इस पैसेंजर का पैसा लग रहा है जितना पूरा का पूरा इस वाले बच्चे का भी पूरा पैसा लगेगा। तो इसका हाफ टिकट आपको बुक करना है, जिसके लिए जो है आपको इसको अनचेक कर देना है। जैसे ही आप अनचेक करने की कोशिश करोगे यहाँ पर जो है एक इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। ये बोल रहा है no berth be allowed for child and half the adult for will be charge, यानी कि ये जो है इसके अगर आप इसको जो है अनचेक कर देते हो तो बच्चे के लिए कोई बर्थ अलाउड नहीं होगी, लेकिन जो है उसका हाफ जो है टिकट चार्ज होगा। तो आपको जो है इसको ओके कर देना है। अब जो है इस बच्चे का सिर्फ हाफ टिकट जो है अलाउ होगा, यानी हाफ टिकट ही लगेगा, लेकिन इसके लिए जो है आपको कोई भी सीट नहीं मिलेगी। आपको जो है इस बच्चे को अपने साथ ही लेके जाना पड़ेगा, इसके लिए सीट नहीं मिलेगी, इसका हाफ पैसा लगेगा। ये सारी डिटेल जैसे मैंने बताई है उसी तरीके से आपको भर लेनी है। इसके बाद आपको जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप यहाँ पर देखोगे अब आपको जो है पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के लिए जो है आप क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हो, net banking, wallet, Bharat QR, ये सारे ऑप्शन है। लेकिन अगर आप जो है भीम यूपीआई के थ्रू पेमेंट करना चाहते हो, जैसे फ़ोन पे, गूगल पे और इसके बाद जो है पेटीएम यूपीआई के थ्रू, तो आपको नीचे वाला सेलेक्ट करना है। अगर आप जो है भीम यूपीआई के थ्रू पेमेंट करते हो तो आपको दस रुपये का कन्वर्जेशन चार्ज देना होता है, लेकिन अगर आप credit card, debit card, net banking का करते हो तो पंद्रह रुपये का देना होता है। ये आपको ध्यान देना है। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जब आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो इसके बाद जो है फिर से पूरी की पूरी डिटेल आपको दिखाई देती है, जहां पर आपको गाड़ी का नाम दिखाई देता है और जिस स्टेशन से जिस स्टेशन जाना चाहते हो वो स्टेशन का भी नाम दिखाई देता है। आजमगढ़ से लोकमान्य तिलक के लिए एक पैसेंजर का जो टिकट है वो छः सौ चालीस रुपये है, जैसा कि मैंने आपको शुरू में दिखाया था। और टोटल मुझे जो है नौ सौ पचास रुपये टिकट के देने हैं और ग्यारह रुपये जो है कन्वर्जेशन फीस है, यानी नौ सौ पचास में से अगर 640 निकाल देंगे तो दूसरा जो हमारा ये जो सात साल का बच्चा है उसकी सिर्फ और सिर्फ हाफ टिकट लगी है, जो कि तीन सौ दस रुपये होती है। आप इसको कैलकुलेट करके देख लीजिएगा। अब आपको जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद जो है ये जो कैप्चा दिया गया है इसको सेम इसी में भरना है और इसके बाद जो है आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जब आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो फिर से आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको पेमेंट मेथड में दो मेथड मिलते हैं। पहला तो मल्टी मल्टीपल पेमेंट सर्विस है, जिसमें क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड है और इसमें जो है PhonePe credit card debit card यानी पेटीएम का क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड और फ़ोनपे का अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड है तो आप ये इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप फ़ोनपे पे, पेटीएम गूगल पे से यूपीआई के थ्रू पेमेंट करना चाहते हो तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है इस वाले पे और इसके बाद जो है पे एंड बुक पर क्लिक करना है। जब आप पे एंड बुक पर क्लिक करोगे तो इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। आप चाहो तो ये जो क्यूआर कोड दिखाई दे रहा है इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हो। आपको अपने मोबाइल फ़ोन से बस कोई भी पेटीएम वाले पेटीएम या फ़ोन पे या फिर गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करके ये क्यूआर कोड सर्च करोगे तो आप जो है यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो, जिस तरीके से आप दुकानों पर पेमेंट करते हो। अब आपको क्या करना है, अगर आप यूपीआई के थ्रू पेमेंट करना चाहते हो तो आपको जो है यूपीआई का ऑप्शन नीचे मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जो है अपना यूपीआई आईडी डालनी है और इसके बाद उसको जो है वेरीफाई करना है। चलिए मैं यहाँ पर अपना यूपीआई आईडी डाल देता हूँ क्योंकि मैं यूपीआई आईडी से पेमेंट करने वाला हूँ। यूपीआई आईडी डालने के बाद आपको जो है वेरीफाई पर क्लिक करना है। जब आप वेरीफाई पर क्लिक करोगे तो इसके बाद जो है ये पूरी तरीके से वेरीफाइड हो जाएगी। अब आपको जो है पे पर क्लिक करना है। जब आप पे पर क्लिक करोगे तो थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा। जो भी आपने यूपीआई आईडी डाली है, जैसे पेटीएम की, फ़ोन पे की, गूगल पे की, उसको जो है उस एप्लीकेशन को अपने आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन करना है। उसमें एक मैसेज गया होगा, उस मैसेज को आपको ओपन करके अपना जो यूपीआई पिन होता है उसको डाल देना है। हम क्या करते हैं, उसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हम जो है जो मैसेज आया उस पर पे पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है दोबारा से पे पर क्लिक करना होगा। अब जो है मैं यहाँ पर अपना यूपीआई आईडी जो है उसको डाल करके सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद यहाँ से जो है प्रोसेसिंग जैसे ही होगी वैसे ही जो है हमारे यहाँ पर भी जो है प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ से पेमेंट जो है कंप्लीट हो चुकी है। आप देखोगे यहाँ पर भी जो है प्रोसेसिंग चल रही है। अभी आपको जो है बैक नहीं जाना है, बिल्कुल यहीं पर रुके रहना है, ठीक है। अगर बीच में ये प्रोसेसिंग रुक भी जाती है, आपका पेमेंट कैंसिल भी हो जाता है, तो भी जो है IRCTC आपको पैसे आपके खाते में जिससे कटे हैं उसमें जो है वापस कर देता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको घबराना नहीं है, लेकिन आपको जो है पीछे नहीं जाना है, ठीक है। आपको यहीं पर रुके रहना है जब तक ये पेज ऑटोमेटिक रिफ्रेश नहीं हो जाता है। अब आपको जो है यहाँ पर स्किप पर क्लिक कर देना है। अब आप नीचे की साइड में देखोगे तो आपका टिकट जो है पूरा कंफर्म हो चुका है। यहाँ पर ये जो लोअर बर्थ मिली है और ये जो कोच है एस नाइन में है, ठीक है। और टिकट का नंबर क्या है, वन है, पहला ही इनका बर्थ है और लोअर बर्थ है, मतलब नीचे की सीट है। और जो दूसरा पैसेंजर था जिसकी हाफ टिकट लगी है उसके लिए कोई कोच और बर्थ अलाउ नहीं हुआ है, यानी सीट भी नहीं इसको मिली है और ना इसका कोच भी अलाउ है। जबकि जो पहला वाला पैसेंजर था उसका कोच जो है एस नाइन है, एस नाइन में उनको जो है पहली सीट उनकी है। अब अगर आप जो है इसको प्रिंट करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है प्रिंट का, आप इस पर क्लिक करिए।
इस तरीके से अगर आपके कंप्यूटर के साथ प्रिंटर जुड़ा होगा तो प्रिंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप नीचे आइए, यहाँ पर जो है देखिए प्रिंट करने का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर लीजिए और जो भी प्रिंटर जुड़ा है उससे आप प्रिंट कर सकते हो। फिलहाल मैं इसे जो है पीडीएफ में सेव कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं सेव पर क्लिक करूँगा, जहाँ पर भी मुझे सेव करना है मैं डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ उसको और सेव, ये सेव हो चुका है। लेकिन अगर आप जो है मोबाइल से इसको टिकट को बुक किए हो तो आप यहाँ पर जो है इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, साथ में इसका स्क्रीनशॉट भी रख सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप IRCTC से ट्रेन ticket book कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ व्हाट्सएप पर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उन सभी का भी फ़ायदा हो सके। और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताएंगे। मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।